इस साल बंगाल, उत्तर प्रदेश और अन्य प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों में धान की कमजोर बुआई सरकार को भी चिंतित कर रही थी, लेकिन मानसून के आखिरी दौर में झमाझम बरसात ने धान की बुआई के रकबे में सुधार कर दिया है। आखिरी दौर में धान की बुआई के क्षेत्रफल में कुल करीब 5 लाख हेक्टेयर की बढ़ोतरी हुई है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने बीते सप्ताह के आखिरी में नए आंकड़े जारी किए हैं और इस बीच भारत ने अपनी खाद्य सुरक्षा चिंता के कारण गैर बासमती चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था और इस पर अमेरिका और यूरोप ने आपत्ति जताई है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में इस साल खरीफ की बुआई का कुल आंकड़ा 1092.92 लाख हेक्टेयर क्षेत्रफल तक पहुंच गया है और बीते साल से अभी भी खरीफ की बुआई कमजोर है। बीते साल खरीफ फसलों की बुआई का कुल रकबा 1101.87 लाख हेक्टेयर था। दरअसल बीते वर्ष खरीफ में बुआई का रिकॉर्ड कायम किया था। बुआई के आंकड़े में सबसे ज्यादा कमी धान और दलहन में दिखाई दे रही है। धान की बुआई 399.03 लाख हेक्टेयर में हुई है। यह बीते वर्ष से 4.5% कम है। इसी तरह दलहन की बुआई भी करीब 4% कमजोर रहने का अनुमान है। वहीं कपास की बुआई की बात की जाए तो कपास की बुआई सबसे ज्यादा 7.5% तक बढ़ी है। बीते वर्ष में देश में कपास के दाम उच्च स्तर पर बने रहे। इसी के चलते किसानों ने कपास की बुआई में रुचि ली है। इस वर्ष 127,15,000 हेक्टेयर में कपास बोया गया है। वहीं गन्ने की बुआई भी 55,65,000 हेक्टेयर क्षेत्रफल में देखने को मिली है, जो बीते वर्ष से करीब 1.25% ज्यादा है। बुआई के इन आंकड़ों पर और सरकार द्वारा चावल निर्यात पर लगाए प्रतिबंध से अब घरेलू बाजार में चावल की तेजी की ओर जाती कीमतें अब थमती दिखाई दे रही हैं। आने वाले दिनों में बासमती को छोड़कर अन्य किस्म के चावल के दाम में मंदी देखी जा सकती है। त्योहारी सीजन के बीच आम उपभोक्ताओं को खाद्य पदार्थों की महंगाई से फिलहाल राहत मिलती दिखाई दे सकती है। वहीं आपको बता दें कि भारत ने 27 अगस्त को गैर बासमती और टूटे चावल के निर्यात पर प्रतिबंध किया था और इसी तरह बासमती किस्म के चावल के निर्यात पर 20% का शुल्क भी लगाया था। इस पर विश्व व्यापार संगठन यानी WTO में अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने आपत्ति दर्ज करवाते हुए शिकायत की है। भारत की व्यापार नीति पर सवाल उठाते हुए कहा है कि अस्थिर नीति विश्व व्यापार संगठन के समझौते और प्रतिस्पर्धी बाजार के साथ ही वैश्विक खाद्य सुरक्षा के लिहाज से गलत है। दरअसल इससे पहले भारत मई में गेहूं और फिर जून में आटा और अन्य उत्पादों के निर्यात को भी प्रतिबंधित कर चुका है। दरअसल देश की खाद्य जरूरतों के लिए भारत ऐसा कर रहा है, जबकि रूस यूक्रेन युद्ध और यूरोप के सूखे के बीच पश्चिमी देश खाद्यान्न संकट और महंगाई से राहत के लिए भारत से अनाज निर्यात का रास्ता खुलवाने में जुटे हुए हैं। Bureau report, Market Times TV.